ज्ञान सुधा सक्सेस साथी चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आइए आज हम पढ़ते हैं LATIMER DIAGRAM के बारे में। इससे पहले कि LATIMER DIAGRAM के बारे में पढ़ें, याद कर लेते हैं ईएमएफ सीरीज़ या इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ के बारे में कुछ बातें। यहाँ जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल्स आपको का चार्ट आपको दिखाया हुआ है, ये हाफ सेल इलेक्ट्रोड कपल जो रिडक्शन रिएक्शन के लिए होता है उसके लिए दिया हुआ है। आप जैसे देख सकते हैं कि F2 और 2F minus, तो ये यहाँ से शुरू होके यहाँ तक पहुँचना है, यानी यहाँ से शुरू हो होकर यहाँ तक पहुँचना है, यानी उसके लिए ये रिडक्शन हो रहा है, दो इलेक्ट्रॉन्स ये ले रहा है, उसके बाद ये रिड्यूस्ड जो कंडीशन स्टेट है, उस सिचुएशन है उसमें वो पहुँच रहा है ये स्पीशीज़। इसी तरह से आप दूसरे स्पीशीज़ को भी देखिए देखें तो आप पाएंगे कि सबके सब जो है वो रिड्यूस हो रहे हैं, और ये जो इलेक्ट्रोड कपल या हाफ सेल इस सीरीज़ में दिखाए हुए हैं वो सारे रिडक्शन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये ऑक्सीडाइज्ड स्पीशीज़ है, ये रिड्यूस्ड स्पीशीज़ है, पहला ऑक्सीडाइज्ड दूसरा रिड्यूस्ड, इस तरह से ये सीरीज़ बनी हुई है। ऑक्सीडाइजिंग पावर जो है वो ऊपर से नीचे की ओर घट रही है, और यहाँ जो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यूज़ हैं वो आप देख रहे हैं वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में हैं। और आप जानते हैं जब कोई भी स्पीशीज़ रिड्यूस हो जाता है, जैसे कि आप ये देख सकते हैं इलेक्ट्रॉन पिक कर रहा है और A U zero oxidation state में पहुंच रहा है, तो ये अगर रिड्यूस होता है तो वो किसी को ऑक्सीडाइज करता है, और ऑक्सीडाइज करने का जो पावर है वो ऊपर से नीचे उसी तरह से घट रहा है जैसे कि ई ज़ीरो वैल्यू जो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल का है वो घटता चला जा रहा है। इसी तरह से हम ये कह सकते हैं इसका जस्ट ऑपोजिट की रिड्यूसिंग पावर जो है वो ऊपर से नीचे बढ़ता चला जा रहा है, जैसे जैसे ई ज़ीरो वैल्यू घट रहा है रिड्यूसिंग पावर बढ़ रहा है, ऑक्सीडाइजिंग पावर घट रहा है। तो ये ट्रेंड अपने को ध्यान में रखना है या ये हमें याद होना चाहिए। उसी तरह से बहुत सारे यहाँ और कपल्स दिए हुए हैं, रिडक्शन कपल्स, या इनका आप देख सकते हैं कि ऑक्सीडाइजिंग पावर इधर से डिक्रीज़ हो रहा है, ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यूज़ हैं और रिड्यूसिंग पावर ये इंक्रीज़ होती जा रही है डाउन the group. साथ ही हम ये जानते हैं कि ये जो कपल है हाइड्रोजन का इस युग्म के लिए जो रिडक्शन पोटेंशियल है वो ज़ीरो होता है, यह हमें मालूम है, ये बाय डेफिनेशन है। और इसी हाइड्रोजन का जो रिडक्शन पोटेंशियल इसको ध्यान में रखते हुए बाकी पूरी सीरीज़ की वैल्यू बनाई हुई है। कुछ और वैल्यूज़ हैं यहाँ पर इस चार्ट में आप देख सकते हैं कि ऑक्सीडाइजिंग पावर जो है वो डिक्रीज़ होती चली जा रही है, या दूसरे शब्दों में कहें कि रिडक्शन पावर जो है डाउन द ग्रुप इंक्रीज़ होती जा रही है। और आप देख सकते हैं इस चार्ट में नेगेटिव वैल्यूज़ हैं रिडक्शन पोटेंशियल के। तो इन सब चीज़ों के क्या मायने होते हैं एक बार थोड़ा सा याद कर लेते हैं। यहाँ अगर कोई कपल हो M N plus M N plus और एम ज़ीरो, अगर ये रिडक्शन कपल है तो उसके लिए ये रिएक्शन लिखी जा सकती है। और आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक जाते हुए, यानी ये अगर यहाँ तक पहुँचे तो उसका मतलब इलेक्ट्रॉन पिक करके इलेक्ट्रॉन लेकर पहुँच रहा है। ऑक्सीडाइज ऑक्सीडेशन स्टेट जो है इसका ज़ीरो है, यहाँ एम एन प्लस था और जितना एम एन प्लस था उतने ही इलेक्ट्रॉन्स इसने लिए, तब जाके ये ज़ीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में पहुँचा है। तो ये हुआ है रिडक्शन, लेकिन ये है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जिसका रिडक्शन हो रहा है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। और अगर बैकवर्ड रिएक्शन देखें यहाँ से यहाँ तक पहुँचने के लिए तो ये ज़ीरो जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो एन प्लस में चेंज हो रहा है, तो इसे कहते हैं ऑक्सीडेशन रिएक्शन, क्योंकि ये जो स्पीशीज़ है वो एन इलेक्ट्रॉन्स छोड़ रहा है या किसी को दे रहा है, तो ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। और क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है इसलिए रिड्यूसिंग एजेंट आर ए के नाम से इसको जाना जाता है। कुछ बातों को याद कर लेते हैं। If E zero value for M N plus M couple, ये M N plus M couple था, इसकी अगर ई ज़ीरो की वैल्यू अगर पॉजिटिव है तो क्या बात हो सकती है? तो number one, metal ion has the tendency to be reduced to M zero, यानी इसकी जो टेंडेंसी है, इसकी जो प्रवृत्ति है वो रिड्यूस हो जाने की है। uh, दूसरी बात, if the metal has a tendency to act, the metal has a tendency to act, यहाँ पर टेंडेंसी का स्पेलिंग मिस्टेक हो रहा है, टाइपिंग मिस्टेक है, T E N D E N C Y, tendency, यहाँ पर एन मिसिंग है, तो उसको थोड़ा करेक्ट कर लीजिएगा नोट्स बनाते वक्त। Metal has the tendency, D E N होगा यहाँ पर, C Y, to act as oxidising agent. तो अगर वो रिड्यूस होने की उसकी प्रवृत्ति है, यानी वह ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह कार्य कर रहा है, ये तब होगा जब ई ज़ीरो की वैल्यू होगी पॉजिटिव। तो उसका मतलब अगर ई ज़ीरो की वैल्यू इस कपल के लिए नेगेटिव है तो जस्ट इसका ऑपोजिट होगा। और यहाँ पर भी टेंडेंसी में एन गायब है तो आप उसको लिख लीजिएगा। यहाँ होगा T E N D E N C Y, tendency यानी प्रवृत्ति। तो उसका मतलब अगर ई ज़ीरो की जो वैल्यू है वो नेगेटिव है इस कपल के लिए, एम एन प्लस से एम तक पहुँचने के लिए, उसका मतलब मेटल जो है रिड्यूस नहीं होगा, वो ऑक्सीडाइज होना चाहेगा, पसंद कर टेंडेंसी प्रवृत्ति उसकी रिड्यूस होने की होगी और वो एक सॉरी ऑक्सीडाइज होने की होगी और वो एक रिड्यूसिंग एजेंट की तरह कार्य करेगा। एक बार फिर इसको सुन लीजिए। अगर ई ज़ीरो वैल्यू जो M N plus M couple की अगर नेगेटिव है तो वो रिड्यूस नहीं होगा, वो ऑक्सीडाइज होने की उसकी प्रवृत्ति होगी, oxidise to M N plus, और अगर वो ऑक्सीडाइज हो रहा है तो उसका मतलब एक रिड्यूसिंग एजेंट की तरह वो कार्य करने की उसकी प्रवृत्ति है। तो ये दोनों केसेस जो हैं एक दूसरे के जस्ट ऑपोजिट हैं। ई ज़ीरो की वैल्यू अगर पॉजिटिव है तो जो मेटल होता है उसका वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह कार्य करता है, रिड्यूस होना पसंद करता है, और अगर ई ज़ीरो की वैल्यू इस कपल के लिए नेगेटिव है तो उसका मतलब वो ऑक्सीडाइज होना पसंद करता है और एक रिड्यूसिंग एजेंट की तरह कार्य करता है। इन बातों को ध्यान में रखते हुए आइए देखते हैं हमारा पहला एग्जाम्पल। इसको समझने के लिए देखिए, LATIMER DIAGRAM को समझने से पहले इन चीज़ों के बारे में जानना ज़रूरी है, इसलिए बैकग्राउंड नॉलेज आपको यहाँ रिवाइज़ कराई जा रही है। एग्जाम्पल वन हमारे स्क्रीन पे है, calculate E zero reaction of the following reaction and predict whether this reaction is feasible और नॉट। उसका मतलब इन्होंने पूछा है कि एक रिएक्शन दिया हुआ है, वो रिएक्शन यहाँ पर है और ये पूछा है कि बताइए कि ये रिएक्शन पॉसिबल भी है, हो सकेगा या नहीं हो सकेगा। और जो रिडक्शन पोटेंशियल्स हैं वो यहाँ पर दिए हुए हैं। देखिए कॉपर आयन और कॉपर के कपल के लिए ये रिडक्शन पोटेंशियल है और Z N two plus Z N couple के लिए minus zero point minus zero point seven six three volt, ये दो रिडक्शन, ये दो पोटेंशियल्स ई ज़ीरो के वैल्यूज़ दिए हुए हैं। तो आइए देखते हैं कि हम कैसे पता करेंगे कि रिएक्शन होगा या नहीं होगा। इसके लिए the answer of this equation can be given in the following two ways. दो तरह से इसको हम इस रिएक्शन को देख सकते हैं, आंसर को कैलकुलेट कर सकते हैं। पहला तरीका देखते हैं, इस रिएक्शन को लिख लिया और ये देखिए ये जिंक जो है जिंक टू प्लस में और कॉपर जो है वो कॉपर प्लस कॉपर टू प्लस जो है कॉपर में रिड्यूस हो रहा है। तो ये हमने ऑक्सीडेशन लिखा, या हमने रिड्यूस रिडक्शन लिखा। The above reaction can be broken into two half reactions. इस पूरे रिएक्शन को हम दो आधे आधे रिएक्शंस में कि जिंक जो है वो ऑक्सीडाइज हो रहा है और उसका जो पोटेंशियल है वो यहाँ पर आप देखिए ये जिंक से जिंक टू प्लस में ऑक्सीडाइज हो रहा है। हमें जो यहाँ पर पोटेंशियल दिया हुआ था जिंक टू प्लस से जिंक दिया हुआ था, आप देखें ये टू प्लस से जो है जिंक ज़ीरो यानी रिडक्शन पोटेंशियल ये हमें दिया हुआ था, जबकि यहाँ पर हमारा हो रहा है ऑक्सीडेशन। जैसे ही ऐसे यहाँ ऑपोजिट चीज़ें दी हुई हैं तो साइन जो है जो पोटेंशियल का है वो यहाँ पर चेंज हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ नेगेटिव साइन था तो वो अब यहाँ पर पॉजिटिव में चेंज हो गया है, क्योंकि यहाँ रिडक्शन के लिए बात कही गई थी और यहाँ जो रिएक्शन हम लिख रहे हैं वो ऑक्सीडेशन का है। तो इस तरह से इसके लिए, इस कपल के लिए जो पोटेंशियल होगा वो है ई ज़ीरो ऑक्सीडेशन के लिए और plus zero point seven six three volt, ये अपने को याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा जो कपल है इसमें वो है कॉपर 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 टू प्लस और कॉपर का जो कपल है, इसमें ये इलेक्ट्रॉन्स लेकर रिड्यूस हो रहा है और हमें जो दिया हुआ था पोटेंशियल अगर आप देखें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर टू प्लस से कॉपर ज़ीरो यानी रिडक्शन पोटेंशियल ही दिया हुआ था, तो हमने इसको एज सच यूज़ करना है, साइन में कोई परिवर्तन नहीं करना है। तो हमें इसका जो पोटेंशियल है वो हमने यहाँ पर लिखा। रिडॉक्स रिएक्शन ये हो रहा है और जो रिडॉक्स रिएक्शन का पोटेंशियल है ई ऑक्सीडेशन और प्लस रिडक्शन दोनों के पोटेंशियल्स को प्लस करके हम वैल्यू निकालते हैं, वो है वन पॉइंट वन वी. अगर ये पॉजिटिव है तो फिर ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस या अपने आप होने वाला रिएक्शन है। ये तो एक तरीका है इस क्वेश्चन के आंसर को पता करने के लिए कि whether this reaction will happen और नॉट, ये रिएक्शन आप अपने आप स्पॉन्टेनियस पॉसिबल है या नहीं है, तो ये एक तरीका है इसको पता करने का। दूसरा देख लेते हैं, ई रेडॉक्स का जो वैल्यू का वैल्यू हम हमने इस तरह से निकाला दोनों हाफ रिएक्शन को देखते हुए और लिखते हुए और पोटेंशियल को, जो रिडक्शन पोटेंशियल है उसको ऑक्सीडेशन पोटेंशियल में चेंज करते हुए। दूसरा तरीका क्या है ई रेडॉक्स को निकालने का, वो है कि E higher value E zero minus lower value. तो हायर वैल्यू इनमें से कौन सा था, positive plus zero three point zero point three three seven जो कॉपर के कपल का था उसका वैल्यू हाई है, क्योंकि दूसरा जो जिंक के कपल का जो पोटेंशियल था वो नेगेटिव में है तो वो लो है, तो उसको माइनस किया, लोअर वैल्यू को माइनस किया, इसमें से हायर वैल्यू से हायर वैल्यू से लोअर वैल्यू को माइनस किया और देखा कि क्या आ रहा है, प्लस या माइनस, ये भी प्लस आ रहा है। Since it is positive the given redox reaction is feasible, तो ये रिएक्शन आसानी से हो सकता है। तो ये शॉर्ट मेथड है, ये थोड़ा लॉन्ग मेथड है। अगर आ, मतलब ये ज़्यादा अच्छी तरह से समझने के लिए है कि क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, और ये एक बार आपने समझ लिया तो आप इस तरह से इसको शॉर्टकट में भी कर सकते हैं। दोनों तरीके आप इस्तेमाल कर सकते हैं पोटेंशियल निकालने के लिए और रिएक्शन की फिजिबिलिटी या रिएक्शन संभव है कि नहीं वो पता करने के लिए। अब हम आते हैं LATIMER DIAGRAM के ऊपर। हमारे पास बैकग्राउंड नॉलेज है। अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो वीडियो को पॉज करते हुए और नोट्स बनाइएगा।
बिना पॉज किए अगर आप नोट्स बनाएंगे तो, और रिपीट भी कीजिएगा, एक बार पहले देख लीजिए फिर पॉज करते हुए नोट बनाइए, नोट्स बनाइए, वो ज़्यादा बेहतर तरीका होता है पढ़ने का। LATIMER DIAGRAM के बारे में जान लेते हैं। LATIMER DIAGRAM है क्या? तो ये कुछ पॉइंट्स हैं LATIMER DIAGRAM के, उनको पॉइंट वाइज समझ लेते हैं। LATIMER DIAGRAM of an element represents the standard reduction potential values of a series of compound of that element in different oxidation state. यानी अगर कोई भी मेटल है, सपोज एम, उसका ऑक्सीडेशन स्टेट है, चलिए ऑक्सीडेशन स्टेट है जैसे प्लस ऑक्सीडेशन स्टेट है, जैसे मान लीजिए प्लस फाइव, उसके बाद वो चेंज हो रहा है या रिड्यूस हो रहा है प्लस थ्री में, फिर मान लीजिए प्लस टू में, फिर मान लीजिए प्लस वन में, और उसके बाद लास्ट में वो रिड्यूस होके M zero, M zero oxidation state में आ गया है एलिमेंटल स्टेट उसमें। तो अब LATIMER DIAGRAM में अ, अगर ये अलग अलग ऑक्सीडेशन स्टेट हैं तो यानी वो किसी कंपाउंड के अवस्था में है, तो अलग अलग कंपाउंड इसी एलिमेंट का के अलग अलग कंपाउंड के जो ऑक्सीडेशन स्टेट हैं उनको सीरीज से लिखा जाता है। हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट जो होता है वो लेफ्ट हैंड साइड या बाईं हाथ की तरफ, बाएं हाथ की तरफ, और सबसे लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो दाएं हाथ की ओर लिखा जाता है। इन ऑक्सीडेशन स्टेट में जो कंपाउंड्स इसका बना हुआ होगा उसका वो लिखा हुआ होगा, और ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ उसके नीचे नीचे लिखा हुआ होगा इस तरह से। और साथ में एरो से एक स्पीशीज़ से दूसरे स्पीशीज़ में जो चेंज हो रहा है उसको एरो से दिखाया जाएगा, और जो चेंज हो रहा है उसका जो ई एम एफ है वो रिडक्शन पोटेंशियल है वो इस तीर के निशान के ऊपर डाला जाएगा। पाँच, तीन या दो जो नंबर लगाकर सुपरस्क्रिप्ट लगा के वन टू थ्री फोर, तो इसमें फोर, यहाँ पर ई थ्री, ई ज़ीरो टू और ई ज़ीरो वन, इस तरह से अलग-अलग जो वैल्यूज़ हैं वो इन तीर के निशान के ऊपर लिखे जाएंगे। तो इस तरह का जो अरेंजमेंट होता है उसको LATIMER DIAGRAM कहा जाता है। आइए देख लेते हैं कि इसमें और क्या-क्या बातें कही गई हैं। Species with the with the element in the series, species with the element in the highest oxidation state is written on the extreme left. तो जो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट जैसा कि हमने अभी लिखा था एम प्लस फाइव, वो लेफ्ट की तरफ लिखा जाता है। तो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट को दाईं ओर, लेफ्ट हैंड साइड बाईं ओर लिखा जाता है। और जो लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट है, जैसे कि हमने देखा था ज़ीरो वाला स्टेट हमने यहाँ राइट हैंड साइड में लिखा था, माइनस के स्टेट में भी होगा वो भी सबसे कम वाला होगा ऑक्सीडेशन स्टेट, तो वो भी राइट हैंड साइड में लिखा जाएगा।
Different species have arrows between them. जो अलग-अलग स्पीशीज़ हैं ऑक्सीडेशन स्टेट के, उनके बीच में एरो का निशान या तीर का निशान लगाया जाता है और oxidation state of the element is written above them. Oxidation state जो है वो ऊपर लिखा जाता है और uh, uh, जो उसका रिडक्शन पोटेंशियल है uh, वो भी उस एरो पर लिखा जाता है। अब आप देख सकते हैं कि diagram contains the notation for the reduction half reactions. जो रिडक्शन हाफ रिएक्शन के नोटेशंस उसमें होते हैं वो हम अब एग्जांपल आएगा उसमें देख लेंगे। On going from left to right Latimer in the LATIMER diagram the oxidation state of the element goes on decreasing. जब लेफ्ट से बाएँ हाथ से राइट हैंड साइड दाईं ओर जाएंगे तो ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो घटता हुआ जाएगा, जैसा कि हमने अभी स्क्रीन पे उस एग्जाम्पल के द्वारा देखा था। In a given adjacent pair of species the left hand species is reduced to the right hand species. जाहिर सी बात है कि ऑक्सीडेशन स्टेट अगर आप देख सकते हैं कि ऑक्सीडेशन स्टेट जो है यहाँ अगर हाई है तो उसका मतलब लेफ़्ट से राइट में जाते हुए वो स्पीशीज़ जो है वो रिड्यूस हो जाती है। तो ये एग्जाम्पल है एक LATIMER DIAGRAM का जिसे हम देख रहे हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अलग-अलग कंपाउंड्स जो हैं वो आयरन के लिखे हुए हो सकते हैं, जिस कई बार लिखे भी हो सकते हैं, कई बार सिर्फ स्टेट से भी इसको शो कर सकते हैं। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट्स लिखे हुए हैं और कई बार जो चेंज है उसके यहाँ से यहाँ तक चेंज होने में, जैसे प्लस सिक्स से प्लस थ्री होने में कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, तो ये इलेक्ट्रॉन्स भी कई बार लिखे हुए होते हैं इन एरोज़ के साथ। और ये आप देख सकते हैं कि जो रिडक्शन पोटेंशियल्स है वो लिखे हुए हैं और यहाँ से यहाँ तक अगर आप जा रहे हैं दो एडजेसेंट यानी निकटवर्ती स्पीशीज़ में, तो वो एक दूसरे में अगर परिवर्तित हो रहे हैं वो रिडक्शन रिएक्शन है। यहाँ से यहाँ तक जाएं तो रिडक्शन है, ये दोनों निकटवर्ती हैं तो इस स्पीशीज़ से इस स्पीशीज़ में चेंज होने के लिए जो रिएक्शन हो रही है वो रिडक्शन रिएक्शन हो रही है। Reduction half reactions for the changes showing in the LATIMER diagram are. तो ये जो LATIMER DIAGRAM है आयरन के डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट्स के plus six, plus three, plus two and zero, ये ऑक्सीडेशन स्टेट है। इनके हाफ जो रिडक्शन हाफ रिएक्शंस हैं उनको भी हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। देखिए ये हमने स्पीशीज़ यहाँ लिखा और वो चेंज हुआ एफ ई थ्री प्लस में, ये रिएक्शन हमने लिखा है एट एच प्लस डाल के, और हम देख रहे हैं कि थ्री इलेक्ट्रॉन्स इसमें यूज़ यूज़ अप हुए हैं, यानी रिडक्शन हुआ है और ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को यहाँ लिखा गया है। ठीक उसी तरह से अगर आप यहाँ से यहाँ तक जाना चाहें तो ये यहाँ लिखा हुआ है, इलेक्ट्रॉन इसने पिक किया, देखिए प्लस थ्री से प्लस टू में जाने के लिए एक इलेक्ट्रॉन इसमें इसने पिक किया और ये आप देख सकते हैं कि टू ये जो रिड्यूस्ड स्टेट है उसको यहाँ पर लिखा गया है, जो पोटेंशियल है वो यहाँ से यहाँ पर लिखा हुआ है। आप एक और चीज़ नोट कर सकते हैं कि यहाँ प्लस वैल्यूज़ हैं सभी के, इसको छोड़कर ये दोनों प्लस वैल्यूज़ हैं, उसका मतलब ये स्पॉन्टेनियस रिएक्शन को दिखा रहे हैं। तो आइए कुछ और जान लेते हैं LATIMER DIAGRAM के बारे में। एक और एग्जांपल, ये ऑक्सीजन का LATIMER DIAGRAM है और आप देख सकते हैं कि ऑक्सीजन यहाँ पर इसका ज़ीरो, इससे पहले वाला जो एग्जांपल था उसमें ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस में थे, इसमें जो है वो ज़ीरो से स्टार्ट होकर नेगेटिव यानी higher value of oxidation state से lower value of oxidation state में हम पहुँच रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक जाते हुए, यानी लेफ़्ट से राइट की ओर जाते हुए। इसका जो हाफ रिडक्शन हाफ रिएक्शन है उनको भी हम लिख सकते हैं यहाँ इस प्रकार से, क्योंकि हमें वैल्यूज़ तो पोटेंशियल के दिए हुए हैं, स्पीशीज़ हमें दिए हुए हैं। तो ये O2 जो H2O2 में कन्वर्ट हो रहा है उसका मतलब यहाँ आप देख सकते हैं कि एक एक ऑक्सीजन ये ज़ीरो से माइनस वन में जा रहा है। दो ऑक्सीजन है तो टू इलेक्ट्रॉन्स इसने पिक किए और क्योंकि H2O2 में कन्वर्ट हो रहा है तो इसमें इस तरह से हाइड्रोजन लगाकर ऐड करके हमने इस स्पीशीज़ तक हम इस रिएक्शन को लेकर आए हैं, इस रिडक्शन रिएक्शन को, और जो EMF की वैल्यू हमने यहाँ लिखी है। इसी तरह से इसको अगर हम इसमें चेंज कर रहे हैं तो इसको बैलेंस आउट करके और ये देखते हुए कि दो ऑक्सीजन है, एक ऑक्सीजन एक इलेक्ट्रॉन को पिक करके माइनस वन से माइनस टू में हो रहा है, तो दो ऑक्सीजन है, दो इलेक्ट्रॉन्स पिक कर रहा है और इस तरह से जो इसका रिडक्शन पोटेंशियल है वो यहाँ पर हमने लिखा है। तो इस तरह से हम LATIMER DIAGRAM की सहायता से हम रिडक्शन हाफ रिएक्शंस को आसानी से लिख सकते हैं। आइए देखते हैं कि LATIMER DIAGRAM क्या को हम पढ़ते ही क्यों हैं, एप्लीकेशन क्या है इसका। तो एक एप्लीकेशन ये है कि to produce to predict the feasibility of a disproportionation reaction. Feasibility यानी वो रिएक्शन संभव भी है या नहीं, तो ये ये हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं, हम जान सकते हैं कि uh, कोई भी अभिक्रिया जो है, कोई डिस्प्रोपोर्शन अभि रिएक्शन विषमानुपाती अभिक्रिया जो है वो होगी या ना होगी, नहीं होगी। तो आप सपोज़ ये एग्जांपल हमने सिंबल से डाला हुआ है, यहाँ पर रख लिखा हुआ है टू एम प्लस जो है वो देखिए वो चेंज हो रहा है ज़ीरो और टू प्लस में। इसको अगर हम लिखें LATIMER DIAGRAM के अनुसार तो ये रहा एम प्लस और वो उसका एक जो है वो ऑक्सीडाइज हो रहा है और दूसरा आप देख सकते हैं रिड्यूस हो रहा है। और इनके जो पोटेंशियल्स हैं वो हम यहाँ लिख सकते हैं, ये ऑक्सीडेशन स्टेट्स हैं इसके जो यहाँ पर नीचे लिखे हुए हैं।
तो the two reduction half reactions corresponding to LATIMER DIAGRAM are, तो दो इससे ये डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन है और LATIMER DIAGRAM में इस तरह से हमने शो किया हुआ है। डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन में जो बीच वाला स्पीशीज़ है वो एक रिड्यूस और एक तरफ ऑक्सीडाइज हो जाता है। तो इन रिएक्शंस को हम इसके सहायता से, इस LATIMER DIAGRAM की सहायता से रिडक्शन रिएक्शन दो लिख सकते हैं। एक रिडक्शन एम टू प्लस का एम प्लस में चेंज होने के लिए, जिसका ई वन यहाँ पर दिया हुआ है रिडक्शन पोटेंशियल, और दूसरा है कि एम प्लस जो है वो रिड्यूस होके एम ज़ीरो में चेंज होता है, तो उसका रिडक्शन पोटेंशियल यहाँ पर हम इस तरह से लिख सकते हैं। Subtracting these reactions from each other, हम इन uh, दोनों रिएक्शन को एक दूसरे से अगर माइनस करें, यानी इस रिएक्शन से, ये आप देख सकते हैं इस ये लिखा हुआ उससे इसको uh, यहाँ लिखा हुआ इसको माइनस कर देते हैं, तो हमें uh, जो है इस साइड में भी वो स्पीशीज़ सारे यहाँ पर हमने लिखे, और अल्टीमेटली जैसे इसका ये रहा, ये यहाँ पर है, देन ये यहाँ लिखा हुआ है, माइनस किया, ये रहा माइनस किया, तो अगर और फिर ये आएगा ई टू से माइनस किया ई वन को, तो अगर हम इसको पूरे को ऐड करें, सब्ट्रैक्ट करें, तो हमें आ जाएगा two M plus gives rise, gives rise to, ये जो है equation same to same disproportionation की ये रिएक्शन, ये रिएक्शन ही है जो इन दोनों रिडक्शन रिएक्शंस को आपस में माइनस करके निकाली गई है। इसके साथ ही जो पोटेंशियल इसका आएगा वो है इस रिएक्शन का, वो है E two zero minus E E zero two minus E zero one. तो ये दोनों रिएक्शंस के पोटेंशियल्स का भी हमने माइनस करके ये वैल्यू देखना है कि इससे पता करेंगे कि रिएक्शन होगी कि नहीं होगी। तो ये है अपना disproportionation reaction. Disproportionation reaction is possible, ये संभव तभी है जब E zero two minus E zero one जो है वो पॉजिटिव वैल्यू हो। कोई भी रिएक्शन जो है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल से जब हम प्रिडिक्ट करते हैं, हम ये तय करते हैं कि ये होगा या नहीं होगा, जानने की कोशिश करते हैं, तो जो उसकी वैल्यू है वो पॉजिटिव आनी चाहिए प्रिडिक्शन में। तो आप देख सकते हैं कि a species given in a LATIMER DIAGRAM will disproportionate disproportionate into its adjacent two species if E zero values of the species lying on the right side is higher than the E zero value of the species on the left hand side. तो राइट साइड में जो वैल्यू है E zero two, वो जो लेफ़्ट हैंड साइड में वैल्यू है ई ज़ीरो वन उससे बड़ी होनी चाहिए, यानी ये जो वैल्यू है वो हाई होनी चाहिए, ये वैल्यू लो होनी चाहिए, तभी इन दोनों का माइनस करने के बाद पॉजिटिव रिजल्ट आएगा और वो रिएक्शन हो पाएगा। तो इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। With the help of LATIMER diagram of oxygen given as, ये ऑक्सीजन का LATIMER DIAGRAM दिया हुआ है। Write the reduction half reactions corresponding to this diagram. इस डायग्राम के अनुसार से आप रिडक्शन हाफ रिएक्शंस लिखें and predict whether H two O two will disproportionate into O two and H two O और नॉट. तो दो चीज़ें इन्होंने पूछी है कि पहले इसके रिडक्शन हाफ रिएक्शंस लिखो, जो कि बहुत आसान है, इससे पहले भी हम कर चुके हैं। ये ओ टू से एच टू ओ टू में चेंज होगा तो, और ये रिडक्शन पोटेंशियल लिखा हुआ है और हाइड्रोजन ऐड करके हमने ये प्रोडक्ट निकाला है। इससे पहले भी हमने इसका हाफ रिएक्शन ये रहा और यहाँ से यहाँ तक इसका हाफ रिएक्शन ये है और यहाँ से यहाँ तक का हाफ रिएक्शन ये है, जैसा कि हमने इससे पहले भी इसको देख रखा है। जो पोटेंशियल्स हैं वो यहाँ लिखे हुए हैं और जो इलेक्ट्रॉन्स का रिडक्शन, इलेक्ट्रॉन्स का एडिशन हो रहा है या रिडक्शन, जो इलेक्ट्रॉन्स इन रिडक्शंस में इन्वॉल्व हो रहे हैं वो यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये हाफ रिएक्शंस में जो कि आसान है, इसको यहाँ से देखकर लिखने का, ये स्पीशीज़ ये रहा, ये, ये है, यहाँ से ज़ीरो से माइनस वन जाने के लिए दो ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन्स चाहिए और जो पोटेंशियल है ये लिखा हुआ है, ये हमने पहले भी किया हुआ है। अब इन्होंने पूछा है कि ये रिएक्शन होगा कि नहीं होगा। अभी हमने, हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि एक सेकेंड, ये देखिए कि ये पढ़ा था कि E two minus E one, E zero two minus E one. अब ई ज़ीरो टू कौन सा है, right hand side, E zero value of the species on the right hand side, यानी दाईं हाथ की ओर जो वैल्यू है वो हाई होनी चाहिए बाएँ हाथ की ओर में जो वैल्यू है उससे। तो ये हम देख लेते हैं कि वास्तव में यहाँ है कि नहीं। <clears throat> राइट हैंड साइड वाली वैल्यू है ये, लेफ्ट हैंड साइड वाली वैल्यू है ये। तो राइट हैंड साइड वाली वैल्यू जो है वो हाई है, लेफ्ट हैंड साइड वाली वैल्यू उससे कम है। तो इसमें आप देखिए एच टू ओ टू से H two O, H two O two से H two O, H two O two से एच टू ओ की वैल्यू जो राइट हैंड साइड वाली है जो कि ई ज़ीरो टू है वो हाई है, किससे, ओ टू H two O two conversion के लिए जो ये वैल्यू है इसकी तुलना में ये छोटी वैल्यू है, लेसर वैल्यू है, तो उसका मतलब ये रिएक्शन पॉसिबल है। Also since H two O two H two O potential minus जो पोटेंशियल है O two H two O जो पोटेंशियल है uh, वो आप देख लें यहाँ पर one point seven six minus zero point seven zero, तो ये जो है एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, सॉरी ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, इसलिए disproportionation, disproportionation of H two O two to O two and H two O is feasible या पॉसिबल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि H two O two H two O लिखा हुआ है, ये रहा, और ये ओ टू और एच टू ओ टू यहाँ लिखना था, वो प्रिंटिंग मिस्टेक है, वो है आपकी वैल्यू ये वाली, तो ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, इसको थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिएगा नोट्स बनाते वक्त। कुल मिला के कहने वाली बात ये है कि अगर ये वैल्यू ज़्यादा है, ये वैल्यू ज़्यादा है, ये वैल्यू कम है तो रिएक्शन होगी, ये ज़्यादा और ये कम तो रिएक्शन होगी, डिस्प्रोपोर्शनेशन होगा। आइए दूसरा एप्लीकेशन LATIMER DIAGRAM का देख लेते हैं। To calculate E zero values, यहाँ जो ई है ये ज़ीरो जो है ऊपर होना चाहिए सुपरस्क्रिप्ट में, प्रिंटिंग की वजह से ये साइड में ही है, तो इसको ई ज़ीरो इस तरह से लिखिएगा नोट्स बनाते वक्त। To calculate E zero values for any non adjacent couple in the Latimer in LATIMER DIAGRAM. देखिए अब तक हमने जो कैलकुलेट किया है, देखा है, वो है कि ये और ये दोनों एडजेसेंट हैं यानी नेबरिंग है, उनके बीच में जो पोटेंशियल है वो यहाँ पर दिखा दिखाया गया है। लेकिन अगर नॉन एडजेसेंट हो, लेकिन यहाँ जैसे यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर पहुँचना हो तो फिर इनका ई ज़ीरो वैल्यू क्या होगा, जो कि नॉन एडजेसेंट है यानी नेबरिंग नहीं है, तो उनका कैसे कैलकुलेट करेंगे, वो भी हम LATIMER DIAGRAM की सहायता से कर सकते हैं। किस प्रकार से, देखिए, calculate the E zero value of the reduction of, uh, Fe3 plus to Fe0. Fe3 plus से Fe0 में जो रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू होगी uh, वो इस LATIMER DIAGRAM की सहायता से कैलकुलेट कीजिए। तो ये LATIMER DIAGRAM हमें दिया हुआ है और the given diagram can be shown as, इस डायग्राम को हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। क्या चेंज किया हमने? चेंज हमने कुछ भी नहीं किया है, बस एक कुछ फॉर्मूले लिखे हैं यहाँ पर। ये फार्मूला आपको मालूम है फ्री एनर्जी चेंज का, delta G zero one is equal to minus N one F E one zero. उसी तरह से टू के लिए हमने ये लिखा है, ये नंबर वन है, ये नंबर टू है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि एफ ई थ्री प्लस से अगर F E zero oxidation state तक पहुंचना है तो उसके लिए हमने N one plus N two करके यहाँ तक पहुँचे हैं। ये एन वन क्या है? एन वन है नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर थ्री से लेके टू में, यानी एन की वैल्यू, एन वन की वैल्यू है वन। उसी तरह से आ, आप देख सकते हैं कि ये जो बीच वाला स्पीशीज़ है टू से लेकर अगर ज़ीरो पे पहुँचे हैं तो यहाँ एन टू की वैल्यू है टू, यहाँ एन वन की वैल्यू है वन। तो क्योंकि चेंज नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स का चेंज जो है, कितने इलेक्ट्रॉन्स से ये स्पीशीज़ यहाँ तक पहुँचा, वो संख्या यहाँ एन के रूप में लिखी जाती है। सिमिलरली ये जो स्पीशीज़ है वो यहाँ तक पहुँचने के लिए, इसमें चेंज होने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए? Two electrons, so N two will be two. तो इस तरह से इन फॉर्मूले को हम ध्यान में रखते हैं और यहाँ से हम पहुँचते हैं नेक्स्ट स्टेप में। यहाँ ये जो फ्री एनर्जी चेंजेस हैं अलग अलग हाफ रिएक्शन के, ये delta G zero one two and three, N one और एन टू जो है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है इन हाफ रिएक्शंस में। तो ये आप देखिए, ये यहाँ से एफ थ्री प्लस से एफ टू प्लस में एन वन है वन, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन्स इसमें इन्वॉल्व थे जो कि हमने अभी आपको बताया था। और उसी तरह से एफ टू प्लस से अगर F E F E two plus से एफ ई ज़ीरो में आप पहुँचते हैं तो इसमें टू इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत होती है, तो इसमें N is equal to will be two. तो ये सारी चीज़ें अपने को ध्यान में रखनी है। हमें ये भी मालूम है कि डेल्टा जी ज़ीरो जो ओवरऑल रिएक्शन है उसके वो उसमें जो फ्री एनर्जी चेंज है, ये दोनों हाफ रिएक्शन के चेंज जो एनर्जी में फ्री एनर्जी चेंज है उनको ऐड करके इसमें से निकलता है। तो इसकी जो वैल्यूज़ है वो हमने जो फॉर्मूला है वो इससे पहले वाले स्लाइड में हमने देखा था, उन फॉर्मूले को हमने यहाँ पर रखा और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इसको ये चेंज होके इसमें जो अल्टीमेटली इस फॉर्म में आ जाता है और फिर उसको हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमें ई ज़ीरो की वैल्यू हमें जाननी है। हमारे पास ई वन और ई टू हमारे पास है, दिया हुआ है, एन वन एन टू हम जानते हैं। तो ये वैल्यू, ये जो फॉर्मूला है ये अपने को याद रखना है उस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए जो कि नॉन एडजेसेंट है, यानी दो स्पीशीज़ एम एन प्लस और दूसरा कोई M X plus, sorry एम एन प्लस और एम एक्स प्लस अगर दो स्पीशीज़ हों और उनके बीच में एक आध स्पीशीज़ और हों, तो इस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए हमें आ, क्या वैल्यू हम निकाल सकते हैं ई ज़ीरो का, कैसे निकाल सकते हैं, उसके लिए ये फॉर्मूला ज़रूरी है जानना, ध्यान में रखना। ऑन पुटिंग द जैम के क्वेश्चन में ये आता है, जैम के एग्जामिनेशन में LATIMER DIAGRAM से क्वेश्चन आया हुआ है, नेट में मैंने अभी तक देखा नहीं है या ध्यान नहीं दिया, जैम में आया हुआ है। तो the putting on putting the values of N one N two E zero one E zero two we get, ये जो सारे वैल्यूज़ हमको पता ही हैं, ये वैल्यू दिए हुए हैं डायग्राम में, ये इलेक्ट्रॉन्स का चेंज हमने देखा हुआ है और उसको यहाँ पर रखा और उसके बाद ई ज़ीरो का वैल्यू हमारा आया minus zero point zero three six volt. तो इस तरह से हमने जो उन स्पीशीज़ के चेंज का जो कि नॉन एडजेसेंट है, नेबरिंग नहीं है, निकटवर्ती नहीं है, नेबरिंग या निकटवर्ती या नॉन एडजेसेंट है, यानी निकटवर्ती नहीं है, नेबरिंग नहीं है, नॉन एडजेसेंट है, उनका हम किस तरह से ई ज़ीरो का वैल्यूज़ उन रिएक्शंस के लिए निकाल सकते हैं, वो LATIMER DIAGRAM की सहायता से हमने ये एग्जाम्पल में देखा। सो एग्जाम्पल थ्री देखिए, draw LATIMER diagram for the following reduction half reactions and calculate the value of E0 for the reduction of Cu2 plus to Cu. तो ये हमको ट्रांसफॉर्मेशन दिया हुआ है और इसको देख के हमें LATIMER DIAGRAM बनाना है। बहुत इजी है। जो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट ऑक्सीडाइजिंग है उसको हमने लेफ्ट में रखना है और जो सबसे लोएस्ट है उसको हमने राइट में रखना है और बीच में जो डिक्रीजिंग ऑर्डर घटते हुए क्रम में ऑक्सीडेशन स्टेट में इनको हमें लिखना है। हमने इन तीनों स्पीशीज़ को लिखा, तीन ही स्पीशीज़ हैं इसके अंदर, C U two plus, then C U plus and C U zero. तो इन तीनों को लिखा। पहले ट्रांसफॉर्मेशन के लिए सी यू टू प्लस से सी यू तक आने के लिए रिडक्शन पोटेंशियल ये रहा और यहाँ से सी यू प्लस से सी यू ज़ीरो तक आने के लिए जो पोटेंशियल दिया हुआ है वो हमने यहाँ रखा और हमने ये तीर के निशान दिए। एक और काम हम कर सकते हैं कि यहाँ पर नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स लिख सकते हैं, एन वन एन टू इस तरह से हम लिख सकते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर लिखा है। देखिए N one is equal to one, इन दोनों के बीच में वन का इलेक्ट्रॉन का फ़र्क है, एक्सेप्ट किया, वन इलेक्ट्रॉन से ये चेंज आ रहा है। उसी तरह से ये भी चेंज जो है वो वन इलेक्ट्रॉन है, तो ये भी N two is equal to one, N one is equal to one, इस तरह से हमने इसको लिखा है। तो ये कोई भी रिएक्शन तब विजिबल होती है, आपको मालूम है, जब अगर डिस्प्रोपोर्शनेशन देखते तो इसकी वैल्यू ज़्यादा होनी चाहिए थी इससे, लेकिन हमें यहाँ पर पूछा गया है कि Calculate the value of E zero for reduction of C U two plus to C U C U, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक रिडक्शन पोटेंशियल जो चेंज हो रहा है उसको आप कैलकुलेट करें। तो पहला काम हमने कर दिया, LATIMER DIAGRAM हमने बना दिया। और उसके बाद जो ये ट्रांसफॉर्मेशन, ये कैसा ट्रांसफॉर्मेशन है, ये नॉन एडजेसेंट स्पीशीज़ का ट्रांसफॉर्मेशन है, क्योंकि सी यू टू प्लस का जो निकटवर्ती है वो सी यू प्लस है, उसी तरह से सी यू ज़ीरो का निकटवर्ती सी यू प्लस है, लेकिन सी यू टू प्लस से यहाँ तक जाने के लिए ये नेबरिंग नहीं है या निकटवर्ती नहीं है, नॉन एडजेसेंट हैं, तो इसलिए हमको इस फॉर्मूले का यूज़ करना है। हमें ये वैल्यूज़ ई वन, ई वन और ई टू दिए हुए हैं और उनको यहाँ पर हमने फिल करना है। ट्रांसफॉर्मेशन के लिए दोनों बारी एन का वैल्यू जो है वन है, तो वो हमने एन वन और एन टू का वैल्यू यहाँ पर वन लिखा। ये देखिए ज़ीरो पॉइंट वन फाइव जो है ये वैल्यू है जो कि यहाँ से यहाँ तक ट्रांसफॉर्म होने के लिए लिखा है, और जो ई टू है zero point five zero, zero point one zero point five zero है ये, दिस इज़ रिटन रॉन्ग, ये वैल्यू यहाँ होनी चाहिए थी, प्रिंटिंग मिस्टेक है, वो आप ध्यान में रखिएगा। तो ये जो ये वैल्यू है वो यहाँ पर लिखा हुआ है और इस तरह से आप इसको कैलकुलेट करके पहुँच सकते हैं आंसर तक, that is zero point three two one volt. तो यहाँ एक प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये चीज़ यहाँ पर रिपीट हो गई है जिसको आपको ध्यान में दे रखना है, और यहाँ you will have to write zero point five zero जो कि करेक्शन यहाँ पर इन्होंने कर दिया हुआ है। So I hope that, uh, this video is useful to you for LATIMER diagrams. Thank you for being with me.